Hello guys, welcome back on YouTube channel star का स्टडी पॉइंट। दोस्तों इस वीडियो हम लेकर आप सभी के लिए पॉलिटेक्निक एग्जाम के लिए मोस्ट VVI Question यहाँ पे दोस्तों फिजिक्स के लिए यहाँ पे चैप्टर वाइज क्वेश्चन करने जा रहे हैं, मात्रक तथा गति यूनिट एंड मोशन चैप्टर से। जितने भी अभी तक क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों प्रीवियस ईयर्स पेपर में, वो सारे क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। अगर आप भी दोस्तों पॉलिटेक्निक के एग्जाम में शामिल होना चाह रहे हैं आने वाले दिनों में, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह से पहले चैप्टर वाइज, उसके बाद हम आप लोगों को बीस बीस मॉडल सेट भी बताएंगे दोस्तों जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं सभी चैप्टर को मिला के। ठीक है, पहले हम लोग चैप्टर वाइज देखते हैं, तो बने रहिएगा दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर करना। और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करना चाह रहे हैं दोस्तों सभी सब्जेक्ट का, आप लोगों को पता होगा दोस्तों 90 क्वेश्चन पूछे जाते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स से, जो टोटल साढ़े चार सौ का नंबर रहता है, जो आप लोग को 30 फिजिक्स, 30 केमिस्ट्री और 30 मैथमेटिक्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे आप लोगों को प्रैक्टिस सेट और साथ में चैप्टर वाइज और मॉडल सेट का प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं दोस्तों, तो इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं, star study dot com Google पे लिखिएगा या फिर लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहीं पे आप लोग को सभी सब्जेक्ट का जितने भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ वो सारे मिल जाएंगे, तो जाके आप लोग प्रैक्टिस सेट जरूर करना। ठीक है, बहुत ही वीवीआई सारे क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे दोस्तों पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि 5 और 20 मात्रक वाले सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन को बनाइएगा जरूर। ठीक है, और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। देखिए पहला क्वेश्चन है कि 5 और 20 मात्रक वाले दो सदिशों के परिणामी सदिश का न्यूनतम मान जो होगा वो कितना होगा। दो सदिशों का यहाँ पे मात्रक दे दिया गया दोस्तों राशि, ए मान लेते हैं ए वन दिया गया है आपका 5 और ए टू यहाँ पे दिया गया है दोस्तों कितना आपका, यहाँ पे ए टू दिया गया आपका 20। ठीक है, तो अब इसको हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, परिणामी सदिश का न्यूनतम मान हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो इसका एक फॉर्मूला होता है दोस्तों निकालने का डायरेक्ट। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे होता है ए वन का स्क्वायर जो पहला राशि दिया गया है, फिर उसके बाद दूसरे राशि का स्क्वायर, उसके बाद यहाँ पे माइनस होता है, ठीक है, minus two A one into A two, क्योंकि यहाँ पे कॉस एक सौ अस्सी हो जाता है दोस्तों और कॉस एक सौ अस्सी का वैल्यू आपको माइनस में होता है, इसलिए यहाँ पे माइनस लगता है बीच में। तो अब इस, इस फॉर्मूला पे हम लोग यहाँ पे मान जो है पुट कर देंगे। देखिए ए वन का स्क्वायर करेंगे तो 5 का स्क्वायर होगा यहाँ पे, ए टू का यहाँ पे 20 का स्क्वायर होगा दोस्तों, माइनस दो गुने आपका ए पाँच है और गुने ए टू बीस है, तो कितना होगा दोस्तों 5 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर यहाँ पे 25 होगा, प्लस यहाँ पे 400 होगा और माइनस यहाँ पे बीस पंचे सौ माइनस दो सौ होगा। अब रूट अंडर में देखिए 400 प्लस 25 कितना होगा, 425 माइनस 200, तो ये बचेगा आपका दोस्तों 225 रूट अंडर में। तो इसका वैल्यू 15 मात्रक आ जाएगा। रूट अंडर 225 का वैल्यू कितना होता है, स्क्वायर होता है दोस्तों ये 15 का, ठीक है, 15 का स्क्वायर, तो यहाँ पे 15 मात्रक हो जाएगा इसका न्यूनतम मान, ठीक है।
नहीं तो आप ऐसे निकाल सकते हो दोस्तों, अगर सदिश राशि का यहाँ पे न्यूनतम मान पूछा जाए तो पाँच और बीस के, देखिए पाँच और बीस के बीच में आप लोग को जो भी न्यूनतम मान आएगा वही आप लोग को यहाँ पे आंसर आएगा। अब देखिए ऑप्शन के हिसाब से अगर पकड़ोगे दोस्तों तो यहाँ पे 25 मात्रा का जो बड़ा है वो नहीं होगा, 100 मात्रा का ये भी नहीं होगा, 20 मात्रा का देखिए 20 मात्रा से न्यूनतम पूछा जाए तो 20 मात्रक होगा ही नहीं, 5 और 20 के बीच में होगा, तो एक ही ऑप्शन यहाँ पे बचता है दोस्तों 15 मात्रक। अगर आप लोग इस विधि से नहीं बना सकते हैं तो आप लोग ऑप्शन से पकड़ सकते हो दोस्तों। अगर अधिकतम मान पूछे तो तीन जो मान होगा आप लोग का ऑप्शन में वो आपको न्यूनतम वाला देगा, ठीक है, और एक जो है अधिकतम वाला देगा। अगर न्यूनतम पूछा तो आप लोग को तीन जो मान होगा ऑप्शन में वो अधिकतम होगा और एक मान जो है न्यूनतम होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे पंद्रह मात्रक दिया गया, ऑप्शन से भी बना सकते हो। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों कि न्यू-, न्यूटन जो है यहाँ पे किसका मात्रक है। तो बहुत सिंपल और इजी क्वेश्चन है। न्यूटन जो मात्रक है दोस्तों वो आपका बल का मात्रक है ना, तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, दो का एक हो जाएगा, ठीक है।
अनअकैडमी लेकर के आया है आप लोगों के लिए आस्क ए डाउट फीचर। अगर आपको भी किसी सब्जेक्ट में कोई डाउट है या फिर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप अनअकैडमी के आस्क ए डाउट फीचर के माध्यम से अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप इस फीचर का जो है लाभ उठा सकते हैं, कैसे इस फीचर को आप यूज कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी के लर्निंग ऐप के आस्क ए डाउट पर जाना होगा। उसके बाद आपको अपनी क्वेश्चन की पिक लेनी होगी, या नहीं तो आप अपने गैलरी से भी क्वेश्चन को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपने क्वेश्चन को क्रॉप करना है और आस्क ए डाउट पर अपलोड कर देना है। उसके बाद आपका अपना सब्जेक्ट चूज करना है। जैसे मेरा सब्जेक्ट साइंस है तो हम साइंस चूज करेंगे। इसके कुछ देर ही बाद आपको जो है इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। इसके बाद आपको व्यू सोल्यूशन पर क्लिक करना है, जहां आपको एक प्रॉपर वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगी। साथ ही अगर आप 10 मार्च तक 10 डाउट पूछते हो तो, तो आपको अनअकैडमी प्लस की Subscription FREE में मिलेगी। इसके साथ ही आप अनलिमिटेड कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम इस फीचर को यूज कर रहे हैं तो आपको इसको अनलॉक करने के लिए कोड की जरूरत होगी, जहां पे आप SSP10 को यूज कर सकते हैं। ठीक है, इस कोड को यूज करने के बाद आप इस फीचर को अनलॉक कर सकते हैं और आप अपने मन चाहे जो डॉट जो है वो पूछ सकते हैं। आप जितना भी डॉट पूछना चाहे वो आप डॉट पूछ सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप अनअकैडमी को डाउनलोड कीजिए और इस फीचर का जो है फायदा आप लोग उठाइए।
विराम की स्थिति से प्रारंभ कर एक वस्तु दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से गमन कर रही है तो पाँच सेकेंड में तय गई, तय की गई दूरी यहाँ पे कितनी होगी। विराम स्थिति से प्रारंभ कर रहा है दोस्तों, जहाँ पे ए का मान यहाँ पे टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया गया है और टी का वैल्यू भी आपको यहाँ पे पाँच सेकेंड दे दिया गया है। मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पे यू बराबर यहाँ पे जीरो है तो आपको यहाँ पे तय की गई दूरी निकालना, मतलब एस वाला फार्मूला पे आप लोग को निकालना, एस बराबर यू टी प्लस यहाँ पे हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है। तब यू का वैल्यू यहाँ पे जीरो है तो इसका वैल्यू भी जीरो हो जाएगा और हाफ गुने ए का वैल्यू यहाँ पे आपको दो दिया गया और टी का वैल्यू यहाँ पे पाँच गुने पाँच, तो दो से दो कट गया तो यहाँ पे पच्चीस बटा दो, सॉरी दो तो कट गया तो यहाँ पे पच्चीस सिर्फ बचेगा, तो पच्चीस मीटर यहाँ पे, क्योंकि दूरी पूछा जा रहा है तो ये पच्चीस मीटर आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी पच्चीस मीटर। बहुत ही ईजी क्वेश्चन था दोस्तों, आप इसको बना सकते हैं। यूनिट एंड मोशन चैप्टर से ये सारे क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है।
चौथा क्वेश्चन है दोस्तों कि एक पिंड का यहाँ पे पूछा गया है कि एक पिंड का द्रव्यमान 50 किलोग्राम है तो उसका भार किसके निकटतम होगा। क्या क्वेश्चन है दोस्तों, एक पिंड का भार यहाँ पे, सॉरी एक पिंड का द्रव्यमान यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, मास इक्वल टू दिया गया आपका 50 केजी, ठीक है, और उसका भार जो है यहाँ पर मतलब वेट पूछा जा रहा है दोस्तों, तो वेट बराबर आप लोग जानते होंगे दोस्तों एक फार्मूला होता है एम जी, तो एम का वैल्यू यहाँ पे कितना दिया गया है 50, और जी का मान आप लोगों को पता ही होगा 9.8 न्यूटन होता है, ठीक है, 9.8 न्यूटन। तो ये आपको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका आ जाएगा दोस्तों 490 न्यूटन के बराबर, ठीक है, कितना आएगा 490 न्यूटन के बराबर। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। बहुत इजी क्वेश्चन था, डब्ल्यू बराबर एम जी वाले फार्मूला पे। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है। तो देखिए यहाँ पे ताप जो अदिश है, चाल जो अदिश है, कार्य जो अदिश है, लेकिन एक ही राशि है यहाँ पे विस्थापन इस ऑप्शन में जो एक सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो चलिए पाँच का ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो सही होगी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे छह नंबर दोस्तों कि न्यूटन किसके बराबर होता है। पूछा जा रहा है कि एक न्यूटन जो है किसके बराबर होता है, तो एक न्यूटन बराबर होता है दोस्तों आपका एक किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि एफ बराबर क्या होता है दोस्तों एम ए, तो एम का यहाँ पे यूनिट क्या होता है के जी, और ए का ए का यूनिट क्या होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा के जी गुने मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ पे से उत्तर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। न्यूटन किसके बराबर होता है, तो एक किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के बराबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सात नंबर दोस्तों, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि यदि मोटर गाड़ी की स्टीयरिंग व्हील का व्यास घटा दिया जाए तो उसे घुमाने में ड्राइवर को क्या होगा। आप लोगों को पता होगा दोस्तों गाड़ी जो होता है फोर व्हीलर या फिर बस या फिर ट्रक में एक स्टीयरिंग व्हील होता है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। ये अगर इसको हम लोग व्यास मतलब ये जो आपका अगर छोटा कर दिया जाए, मतलब अगर छोटा कर देंगे तो ये इतना छोटा हो जाएगा, तब इसको अगर घुमाने में प्रॉब्लम होगा दोस्तों ड्राइवर को क्या होगा, अधिक बल लगाना पड़ेगा। क्या होगा दोस्तों यहाँ पे अधिक बल लगाना पड़ेगा। तो सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका आठ सॉरी सात का एक हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे क्या हो जाएगा सात का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अधिक बल लगाना पड़ेगा। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। बताया जा रहा है कि एक पिंड विराम से चलकर, क्या क्वेश्चन है दोस्तों कि एक पिंड विराम से चलकर समान त्वरण 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के साथ चल रहा है तो पाँच सेकंड में तय की दूरी बताएँ। सेम क्वेश्चन है दोस्तों जो प्रीवियस क्वेश्चन में हम लोग कर चुके हैं। एस बराबर U T plus half A T square पे, तो यू का यहाँ पे जीरो कर लेंगे और टी का वैल्यू यहाँ पे पाँच है तो जीरो गुने पाँच जीरो आ जाएगा। तो इसका डायरेक्ट हम लोग निकालते हैं हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हाफ गुने ए का वैल्यू दस गुने टी का वैल्यू यहाँ पे पच्चीस हो जाएगा, तो यहाँ पे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा मीटर, ठीक है। दूरी निकालना है तो यहाँ पे एक सौ पच्चीस मीटर हो जाएगा। सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दो एक सौ पच्चीस मीटर। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। बताया जा रहा है कि एक पत्थर को 10 मीटर पर सेकंड के प्रारंभिक वेग से नीचे फेंका गया तो पांचवें सेकंड का अंत में उसका वेग जो है क्या होगा। तो ये भी क्वेश्चन आप लोग को यहाँ पे बताना है दोस्तों।
दस मीटर पर सेकेंड प्रारंभिक वेग से फेंका गया, ठीक है, मतलब v का वैल्यू दिया गया है यहाँ पे दोस्तों, मतलब u का, क्योंकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी है दस मीटर पर सेकेंड और t का वैल्यू यहाँ पे पाँच सेकेंड दिया गया है। तो ये एक जानते होंगे दोस्तों, v बराबर u प्लस जी टी वाले फार्मूला पे बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, v का वैल्यू यहाँ पे निकालना है, u का वैल्यू यहाँ पे दस है और जी टा जी टी का वैल्यू यहाँ पे g का वैल्यू नाइन पॉइंट एट रखेंगे और t का वैल्यू यहाँ पे पाँच रखेंगे। तो दस प्लस यहाँ पे नाइन पॉइंट एट गुने पाँच कितना होता है दोस्तों, उनचास होता है। तो ये आपका उनसठ हो जाएगा, उनसठ मीटर पर सेकेंड। तो ये आपका किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी में है दोस्तों, उनसठ मीटर पर सेकेंड। तो ये आप लोगों को बहुत ही इजी क्वेश्चन था, नौ नंबर भी, v बराबर u प्लस ए टी या फिर u प्लस जी टी वाले फार्मूला पे लगाएंगे, ठीक है। फिर आता है दोस्तों कि आवेग का मात्रक होता है। तो आवेग का जो मात्रक होता है दोस्तों, तो वो क्या होता है आपका आवेग का मात्रक, वो न्यूटन सेकेंड होता है। क्या होता है दोस्तों, न्यूटन सेकेंड होता है, क्योंकि आवेग बराबर इंपल्स बराबर क्या होता है, एफ टी होता है, ठीक है, फोर्स इंटू टाइम। तो ये फोर्स का न्यूटन और टी का सेकेंड, तो न्यूटन इंटू सेकेंड। चलिए ग्यारह देखते हैं कि निम्नलिखित में से राश, नीचे लिखी राशियों में से सदिश कौन है। तो द्रव्यमान भी नहीं है, ताप भी नहीं है, घनत्व भी नहीं है, भार, लेकिन जो वेट है दोस्तों ये आपका वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। क्या है दोस्तों, वेक्टर क्वांटिटी है। तो सही उत्तर यहाँ पे ग्यारह का चार आपका ऑप्शन हो जाएगा सही, डी ऑप्शन। चलिए आवेश का ऐसा मात्रक बताइए दोस्तों। आवेश का मात्रक कूलम्ब होता है ना, coulomb, C O U L O M B, जिसको हम लोग सी से निरूपित करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि चलती हुई बस में अगर खड़ा यात्री बस के एकाएक रुकने पर किस ओर गिरेगा। तो आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों, अगर चलती हुई बस में अगर कोई खड़ा व्यक्ति है, अगर बस के ड्राइवर एकाएक जो है ब्रेक लगाएगा दोस्तों, तो वो किस ओर झुकेगा, तो वो झुकेगा दोस्तों आपको आगे की ओर। किस ओर दोस्तों, आगे की ओर झुकेगा। क्यों, न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार, न्यूटन के गति के प्रथम नियम के अनुसार वो आगे की ओर झुकेगा। तो सही उत्तर यहाँ पे तेरह का ऑप्शन नंबर ए राइट है, ठीक है, आगे की ओर। एक समान वृत्तीय गति में क्या होता है दोस्तों, देखिए एक समान वृत्तीय गति में चाल अचर और वेग जो होता है वो चर होता है। क्या होता है दोस्तों, एक समान वृत्तीय गति में चाल जो है वो अचर होता है और वेग जो है वो चर होता है। क्योंकि यहाँ पे दोस्तों जब किसी, जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर जो है गति करती है तो उसकी गति जो है उसको हम लोग वृत्तीय गति बोलते हैं। अगर कोई भी वस्तु वृत्त, वृत्ताकार मार्ग पर अगर चल रही है, ठीक है, वृत्ताकार मार्ग पर अगर चल रही है दोस्तों कोई भी वस्तु, तो उसको हम लोग वृत्तीय गति बोलेंगे। और यह वहाँ पे एक समान चाल से अगर गति करती है कोई वस्तु तो उसका जो चाल है वो अचर रहेगा और वेग जो है वो चर रहेगा, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे चौदह का ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। और पूछा गया है कि रॉकेट इंजन कार्य करता है, तो रॉकेट इंजन जो कार्य करता है दोस्तों वो आपका संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे कार्य करता है, संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे कार्य करता है दोस्तों, ठीक है।
रॉकेट। चलिए याद रखिएगा पंद्रह का डी। सोलह नंबर है कि मोटर गाड़ियों में किस प्रकार का स्टीयरिंग चालक के लिए सुविधाजनक होगा? बड़े व्यास वाला, याद रखिएगा बड़े व्यास वाला मतलब बड़ा वाला, ठीक है, जो घुमाने में चालक को, ड्राइवर को सुविधाजनक होगा। तो सही उत्तर यहाँ पे सोलह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए सत्रह देखते हैं कि इनमें से किस स्थिति में नाव जो है अधिक अस्थायी होगा। तो न्यूटन के जो गति नियम से यहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि सभी यात्री अगर नाव में अगर बैठे रहेंगे तो नाव जो है काफ़ी ज़्यादा जो स्टेबल होगा, ठीक है। किस स्थिति में? जब सभी यात्री नाव में आराम से बैठे होंगे, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे सत्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बोला जा रहा है कि एक बंदर एक खंभे पर सत्ताईस मीटर पर सेकंड के वेग से चढ़ रहा है और एक कुत्ता छत्तीस मीटर पर सेकंड के वेग से खंभे की ओर दौड़ रहा है, तो कुत्ते एवं बंदर के बीच सापेक्षिक वेग, देखिए सापेक्षिक वेग यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो भी जो यहाँ पे होगा दोस्तों मंकी और डॉग के बीच में ये हो जाएगा आपका यहाँ पे, यहाँ पे छत्तीस माइनस सत्ताईस, तो ये आपका हो जाएगा नाइन मीटर पर सेकेंड। और पूछा जा रहा है कुत्ते एवं बंदर के बीच सापेक्षिक वेग, तो इसलिए यहाँ पे कुत्ते एवं बंदर के बीच का जो सापेक्षिक वेग हो जाएगा वो छत्तीस प्लस यहाँ पे नौ हो जाएगा आपका पैंतालीस मीटर पर सेकेंड होगा। ये आपका आंसर आएगा, नौ कि ये आपका नौ मीटर पर सेकेंड नहीं आएगा दोस्तों। ये छत्तीस में से पहले हम घटाएंगे सत्ताईस को तो नौ आएगा आपका। उसके बाद यहाँ पे कुत्ते एवं बंदर के बीच रिलेटिव वेलोसिटी निकालेंगे दोस्तों, सापेक्षिक वेग, तब ये आपका छत्तीस प्लस नौ ऐड करेंगे तो ये 45 मीटर पर सेकेंड आंसर आएगा। तो सही उत्तर यहाँ पे आपका अठारह का बी। उन्नीस है दोस्तों कि एक प्रेक्षक एक समतल दर्पण की ओर भी जाल से जा रहा है, तो उसके, उसे उसके प्रतिबिंब के अपनी ओर आने की जो चाल प्रतीत होगी, आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों, पढ़े होंगे कि किसी भी समतल दर्पण में अगर कोई भी वस्तु को हम भी चाल से आ रहे हैं उसको लेके और उसका प्रतिबिंब जो बनेगा दोस्तों वो टू we से बनेगा, क्या जो टू we से बनेगा, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा दोस्तों, ये टू भी होगा, क्या होगा दोस्तों टू भी, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों आपका टू भी, ठीक। यहाँ पे बीस लिखा गया है तो यहाँ पे मिसप्रिंट है दोस्तों, टू भी यहाँ पे होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बीस है दोस्तों कि घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है तो निम्नलिखित में से क्या होगा, मतलब निम्नलिखित में से क्या संरक्षित रहेगा। तो देखिए दोस्तों, अगर घूर्णन करती एक गोल मेज है उस पर आके एक कोई भी लड़का यहाँ पे बैठ जाता है, तब उसमें जो संरक्षित रहेगा दोस्तों वो आपका कोणीय संवेग, एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। एक होता है एंगुलर मोमेंटम, वो आपका संरक्षित रहेगा, कंजर्व कंजर्व रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो सही उत्तर यहाँ पे बीस का ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे कि एक बल एक किलोग्राम द्रव्यमान के पिंड में एक मीटर पर सेकंड का त्वरण उत्पन्न करता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो एक न्यूटन बोलेंगे दोस्तों। एक किलोग्राम द्रव्यमान यहाँ पे बोल रहा है और एक मीटर पर सेकंड का त्वरण उत्पन्न कर रहा है, तो इस बल को हम लोग एक न्यूटन बोलेंगे, ठीक है। तो सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी। चलिए बाईस देखते हैं कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, तो बहुत ईजी दूरी का है दोस्तों, ठीक है, न कि समय का, बहुत छात्र समय का मार देंगे, लेकिन दूरी का मात्रक है प्रकाश वर्ष। निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है, तो यहाँ पे विस्थापन हो जाएगा दोस्तों, मैंने आप लोग को बताया। त्वरण का ऐसा मात्रक पूछा जाए तो ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे। अब किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने पर उसका जो संवेग होगा, देखिए भी को अगर हम लोग यहाँ पे हाफ एम we square आप लोग पढ़े होंगे दोस्तों, अगर भी को हम लोग आधा करेंगे दोस्तों तो उसका जो संवेग होगा दोस्तों वो भी आप लोग को यहाँ पे आधा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं छब्बीस नंबर के निम्नलिखित में से किस समूह में सभी राशियाँ सदिश है, तो यहाँ पे कार्य ऊर्जा बल ये नहीं होगा दोस्तों, चाल त्वरण वेग ये भी नहीं होगा, वेग त्वरण बल ये यहाँ पे वेग त्वरण जो बल होगा दोस्तों ये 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 आपका सही हो जाएगा, क्योंकि वेग भी है और त्वरण भी है और बल भी होगा, ठीक है। तो ये आपका राइट हो जाएगा यहाँ पे, ऊष्मा प्रकाश विद्युत ये नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो हम लोग छब्बीस क्वेश्चन किए हैं, जो यूनिट एंड मोशन चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन अभी तक पूछे गए थे वो सारे क्वेश्चन मैंने आप लोग को इस वीडियो में कवर करा दिए हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को काफ़ी सारी जानकारी मिला होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों वेबसाइट का, जहां पे आप लोग सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे चैप्टर वाइज साथ में मॉडल सेट का प्रैक्टिस कर सकते हो पॉलिटेक्निक एग्जाम का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक को लेकर अगले।